Soap के लिए केक्स ऑफ बोल देते हैं या बार्स ऑफ बोल देते हैं। मतलब सोप तो एक ऐसा शब्द है जो बहुत कम बार बच्चे को पता होता है कि अनकाउंटेबल होता है, नहीं तो बच्चों को लग रहा है सोप तो काउंटेबल है, सोप्स हो गया, सोप्स कर सकते हैं, आर लगा सकते हैं, जबकि सोप शब्द पे कभी एस लगता ही नहीं है, क्योंकि इंग्लिश में वो कैसा नाउन है, अनकाउंटेबल, और अनकाउंटेबल नाउन्स पे ऐसे एस लगा के उसका Plural नहीं बनता। इसलिए अगर बड़े सारे साबुन कहना हो तो पीसेस ऑफ, केक्स ऑफ या बार सोप सोप कहा जाता है, सोप्स कभी भी नहीं कहा जाता। आपने घर पे साबुन को हाथ में उठा के देखना, उस पर बार लिखा होगा, या फिर थोड़ा महंगा टाइप का साबुन है तो केक लिख देंगे। बार और केक बात बराबर है, कंपनी अपनी सहूलियत के हिसाब से इन्हें यूज करती है। पर निचोड़ की बात यह है कि सोप पे ऐसा नहीं लगता और ना ही सोप काउंटेबल होता है। बड़े सारे बच्चों को लगता है मैंने तो गिन दिए पांच साबुन लाया, मैं पांच साबुन नहीं लाए आप, आप पांच साबुन के बार लाए हो। पांच बट्टी कहते हैं, साबुन की बट्टी, चक्की, तो इस सेंस में आपका ये शब्द यूज होता है। और इसीलिए ऐसे क्वेश्चन में गलतियां होती हैं, क्योंकि स्पोकन में हम अपनी मन मर्जी और सहूलियत के हिसाब से यूज कर रहे होते हैं। तो इनमें से किसी भी नाउन पे ऐसी एस नहीं लगता बेटा, किसी पे भी नहीं लगता, कभी भी नहीं लगता। हाँ, ये शब्द लगा के इन्हें Plural जरूर बनाया जा सकता है ताकि इनकी वर्ब कैसी आ जाए, Plural आ जाए, समझे? तो अगर ऐसा कुछ ऐड कर दोगे ना तो वर्ब Plural होगी, बाकी हर केस में वर्ब सिंगुलर होगी।